नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का। इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आपको दे रहा हूँ, अंकुर सिंह जी ने प्रोवाइड करवाई है, इनको धन्यवाद है ये तस्वीर। और अगली वीडियो दूंगा अनुच्छेद 108, 109, 110, 111, 112 सब याद हो जाएंगे। देखिए बड़ा बड़ा लफड़ा है यार, ये पता नहीं कि कभी-कभी किसी आदमी में बहुत ज़्यादा दिमाग हो जाता है और वो बहुत ज़्यादा दिमाग हर चीज़ को, हर चीज़ को बदलने के लिए अवसर पे आ जाता है। वो ये समझता है I am the mirror mirror on the wall, who is the bad man of the all. वो समझता है who is the best man of the all. अब भाई साहब मुझे आप ये बताओ, अगर ये 2018 में लागू कर दिया है, यहाँ से देखिए आप खबर इसको, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूपीपीएससी ने पीसीएस में स्केलिंग सिस्टम व्यवस्था को बदल दिया है। यह बदलाव सुप्रीम कोर्ट के आदेश का हवाला देते हुए पीसीएस 2020 से किया गया है। लेकिन अभ्यर्थियों का आरोप है कि आयोग ने पीसीएस 2018 में भी इस बदलाव को लागू कर दिया था और इस वजह से बड़ी संख्या में मानविकी विषय अभ्यर्थी परीक्षा 2018 की मुख्य परीक्षा में असफल हो गए। अभ्यर्थी अब इस मामले में न्यायालय जाने की जुगाड़ कर रहे हैं। भाई कौशल सिंह जी का सहयोग करो अगर आप कर सकते हो तो। ऐसा हुआ तो ये मानविकी अर्थात इतिहास भूगोल विषय वाले तो दिखेंगे नहीं परिणाम में। आयोग की ओर से पीसीएस भर्ती 2020 के लिए जारी विज्ञापन सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रहा है। आयोग ने पूर्व में पीसीएस परीक्षाओं के विज्ञापन जारी किए थे, उनमें यही लिखा था कि मुख्य परीक्षा लिखित परीक्षा में स्केलिंग सिस्टम वैकल्पिक विषयों में लागू किया जाएगा। पीसीएस 2018 के विज्ञापन में भी यही व्यवस्था थी, जबकि पीसीएस 2020 के विज्ञापन से इस व्यवस्था को बदल दिया गया है। आयोग की ओर से जारी 2020 के विज्ञापन में लिखा गया है कि संजय सिंह बनाम उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग व अन्य मामले में सुप्रीम कोर्ट से जारी आदेश के अनुपालन में स्केलिंग सिस्टम आवश्यकता के अनुरूप लागू किया जाएगा। ये लाइन लिख के आवश्यक होगा तो लागू करेंगे। अभ्यर्थी इसकी विवेचना अपने हिसाब से कर रहे हैं। उनका कहना है कि नई शिक्षा व्यवस्था के तहत आयोग जहां चाहे वहां स्केलिंग सिस्टम लागू करेगा, जबकि पहले स्केलिंग अनिवार्य थी। स्केलिंग अनिवार्य ही होनी चाहिए, स्केलिंग अनिवार्य ही होनी चाहिए, इसका कोई ऑप्शन नहीं है, इसका कोई भी ऑप्शन नहीं है, मतलब नहीं है, स्केलिंग अनिवार्य रूप से होनी चाहिए। अभ्यर्थियों का कहना है कि पीसीएस दो हज़ार अठारह की मुख्य परीक्षा परिणाम आने के बाद सचिव ने बयान दिया था कि स्केलिंग को लेकर कोई बदलाव नहीं किया गया। अभ्यर्थी सवाल उठा रहे हैं कि अगर किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं किया गया तो पीसीएस 2020 के नोटिफिकेशन में स्केलिंग में परिवर्तन का बिंदु क्यों प्रस्तुत किया गया। अभ्यर्थियों का यह दावा है कि आयोग सुप्रीम कोर्ट के इस आदेश का हवाला दे रहा है, उसका मूल रूप में आर्डर पीसीएस जे के लिए हुआ था। पीसीएस में अलग अलग विषय होते हैं और इस परीक्षा में स्केलिंग सिस्टम लागू करना अनिवार्य है, यही मैं कह रहा हूँ। आयोग की ओर से 21 अप्रैल को जारी पीसीएस 2020 के विज्ञापन में इस बदलाव पर किसी ने ध्यान नहीं दिया था, लेकिन 23 जून को पीसीएस 2018 की मुख्य परीक्षा का रिजल्ट आया और बड़ी संख्या में मानविकी विषयों के अभ्यर्थी परीक्षा में असफल घोषित कर दिए गए। तो अभ्यर्थियों ने आयोग को यह पता लगाना शुरू किया कि परिणाम प्रभावित होने की वजह क्या है, जबकि पिछली बार से चार चार साल से वो लोग इंटरव्यू दे रहे थे, इसी बार ऐसा क्यों हो गया, इसी बार ये महानुभाव आ गए, इसी बार ये परिवर्तन हो गए। पी के क्या है, क्या आदमी है। हालांकि इस मामले में अभ्यर्थियों के आयोग की ओर कोई जानकारी नहीं दी गई है, आयोग ने कोई जानकारी नहीं दी। अभ्यर्थी अब दावा कर रहे हैं कि पीसीएस 2018 में भी स्केलिंग लागू नहीं किया।
<coughs> तो 2020-21 वाले हैं ना भैया, देख लो यहाँ से, बाद में पीछे रह जाओगे आप। इसके पीछे उनका तर्क है कि आयोग ने पीसीएस 2020 के विज्ञापन में स्केलिंग सिस्टम को आवश्यकता अनुसार न्यायालय जाएंगे भाई, कोई बात नहीं है। अब एक बात तो ये सुन लो, जो लोग 2018 पीसीएस जिनका नहीं हुआ, देखिए एक भैया थे अमरिंद्र भाई, इनका देख लीजिए, हमारे नोट्स से इनका हो गया था, एक सौ उनतीस नंबर आ गए थे। आप चाहें तो कॉल करके पूछ लेते हैं, इलाहाबाद रहते हैं भैया ये। चलिए, जिन लोगों को पेड ग्रुप है, पहली बात तो ये समझ लीजिए, कुछ 10-12 वीडियो मैं आपको फ्री में दूंगा, उन्हें आप ले लीजिए। अगली वीडियो ये भी फ्री में दे रहा हूँ, ग्यारह वीडियो करंट की हैं और नंबर डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, एक ग्रुप का लिंक भी दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में मैं आप सभी लोगों को। 2020 वाले आप ज्वाइन कर लीजिए, ज़िंदगी भर आप धन्यवाद देंगे। ट्रिक से ही तैयारी है, प्री पे फोकस है, वही आपको तैयार करना है। नंबर डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ अपने, और आप अगली वीडियो का इंतजार करें, ट्रिक वाली है। और देखिए, अगर इसका देखा चाहें, आधुनिक भारत का इतिहास वाली जो क्लास चल रही है उसका अगर आप नमूना देखना चाहें तो सिद्धू बचपन से कान्हा का साथी है, ऐसी ट्रिक है। दादा फर्जी यार शरीफ है, पागल बंगाली पर कर्म करो टीपू, शायद अब्दुल को वहम है, ऐसे करके छोटी छोटी ट्रिक होती हैं। अब करंट की आप देख लीजिए, ये हैं फिरकी फिक्की के अध्यक्ष अभी हाल फिलहाल में बने। आगे का भी एक दो वीडियो और आपको मैं दिखा देता हूँ। इस समय दो क्लास जारी हैं। ये देखिए, मैं शतरंज में हाँप गया, Magnus Carlsen FIDE rapid शतरंज चैंपियनशिप हाँप, कोनूरू हम्पी भारत ने जीता है, मैग्नस कार्लसन ने जीता है। कारपेट पर मैं था, एक मॉल था, एकुवेरिन किसके साथ हुआ है? थल सेना के साथ मालदीव में, मालदीव और भारत के बीच। सीनू धर्म में जा रही है, सीन्यू वायुसेना अभ्यास, धर्म गार्जियन वायुसेना, धर्म गार्जियन थल सेना अभ्यास जापान में हुआ है। वरुण गरुड़ अभ्यास में फंस गए। अगर इस तरीके की ट्रिक से आप तैयारी करना चाहते हैं तो संपर्क कर लीजिए triple nine seven two nine five three two two seven four one seven double four double five double four पर। Have a nice day, bye.